हेलो एवरिवन आज का टॉपिक सिविल इंजिनियरिंग के डिजाइनिंग सेक्शन का सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा है जो भी लोग डिजाइनिंग करते हैं उनके लिए ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है और उनकी जो डिजाइनिंग होती है वो इंडियन स्टैंडर्ड्स के अंदर आने चाहिए तो इसी के आधार पे उन्हें कुछ कोड्स दिये जाते हैं उसी के आधार पे उनके अपने डिजाइनिंग को कम्प्लीट करते हैं और फिर उसे पास करते हैं अगर वो उनके कोड्स क के अनुसार होते हैं, तो ही उनके डिजाइन किये वे जो भी structure होते हैं, जैसे कि सामने है ही ये, building हो गया, dams हो गया, road, highway, airport, ये सब इन codes के अंदर आने चाहिए, इनकी designing इन codes के अंदर आनी चाहिए, तो ही उनके design को pass किया जाता है, वरना नहीं, और जैसे कि ये दिख रहा है कि इन्डियन standards के अंदर होने चाहिए, तो मतलब कि इनके design सिर्फ इन्डिया में ही सिमित होंगे, इन्डिया के बाहर उनके designs को मानिता नहीं दी जाएगी, तो ये सारी चीज़े हो जाती है, इन्डियन standards के अंदर क्या reason है, ये इन्डियन standards codes का क्या work है, क्या work प्ले करते हैं, ये, तो ये basic चीज़ हो जाता है, उनके designing के लिए, ठीक है, total number of 41 groups हैं, इसके codes 3-4 नहीं होते, बहुत सारे codes होते हैं, अलग-अलग designing होती है, ठीक है, अब जैसे cement होंगे, तो उसके भी codes है, brick होगा, उसका भी code है, concrete या RCC pipe है, ठीक है, या soil है, सबका अलग-अलग codes है, तो उसी के आधार पे work होता है, इसका जो भी headquarter है, ये Delhi में है, याद रखना है, क्योंकि questions पूछे जाते हैं इससे, मैंने यहाँ पर ये topic इसलिए लिया है, क्योंकि इससे questions पूछे जाते हैं, चाहे वो railways exam में हो, या SSJ में हो, या फिर दूसरे exam में हो, उनके core के, civil वालों के core के exam में, तो ये मतलब की ये हो जाता है, इंडियन standard का, इंडियन standard codes का work, अब देखते हैं कि इनके codes का, कौन-कौन से codes जो हैं, इंको पढ़ने हैं, इंडियन standards के अंदर जो भी codes आते हैं, वो कौन-कौन से हैं, और ये काफी important है, इसलिए याद रखना है, railways exam के लिए at least, सारे branches, आप लोग concentrate करेंगे, और इसे याद रखने की कोशिश करेंगे, दो-तीन बार exposure होगा, तो याद हो जाएगा, ठीक है, ठीक है, सबसे पहले जो code आता है, ये बहुत ही important हो जाता है, IS-456, 456-2000, इसके अंदर plane and reinforced concrete, इसका जो भी designing होता है, plane and reinforced concrete के लिए ही होता है, बस, IS code, 456-2000, ठीक है, याद रखना है इसको, इसके बाद आता है, IS-800-2007, इसके अंदर जो भी steel के, जो भी designing होते हैं, steel के structures के designing, अब जैसे की, steel का structure कैसा होगा, अभी जैसे मैंने आपको बताया ना, के IS-456, तो इसके अंदर आ जाता है कि ये concrete जो है, इसका minimum depth क्या होगा, minimum thickness क्या होगा, ठीक है, तो उसी तरीके से इसका भी होता है, कि ये जो steel का designing होता है, वो इसका कैसा structure होगा, इसकी क्या density होगी, वो सब कुछ Indian standards के अंदर आता है, 800-2007, इसके इलावा, इसके कुछ specification भी हैं, मतलब कि कोई specific जो भी design होता है, वो इसके अंदर आ जाता है, IS-2062, ठीक है, तो इसे भी याद रखना है, कहीं कहीं पे question इससे भी पूछा गया है, स्पेसिफिकेशन अबाउट the steel used in general purpose, उसके इलावा, IS-Code 808-1989, ये guideline करता है, hot rolled steel structure के रिए, ठीक है, तो इसे भी याद रखना है, ये तीनों में difference है, देख लो यहाँ पे, 800-2007, ये वाला, 800-2007, IS-Code 800-2007, IS-Code 2062, ये अलग टाइप आफ इस्टील है, और ये जो है, ये अलग टाइप आफ इस्टील है, इसलिए आप इसे differentiate कर लो, अभी क्या भी अपने माइंड में, कि ये कैसा है, 808, याद करने के लिए सबसे पहले हैं, 800, 800 वोल है general construction of steel, ठीक है, तूसरा अपने माइंड में रख लो, 808, guideline on the dimension of hot rolled steel, ठीक है, तो 808 में आ जाता है, ये थोड़ा अलग सा figure है, ये वाला, 2062, तो ये आ जाता है, specified है, ये मतलब specific रहेगा, अगर option में रहेगा ये वाला, और ये नहीं रहेगा, तो आप ये ही लगाएंगे, ठीक है, ये वाला important है, 800, 2007, mainly इसी का यूज करते हैं, steel के structure के लिए, तो इसे याद रखना है, next आते हैं, IS code 1200, इसका यूज करते हैं, detail regarding measurement of a building and civil engineering work, जो भी building का construction होगा, उसके analysis में ही इसका use होगा, ठीक है, तो इसको याद रखना, detail regarding measurement of building and civil engineering work, जो भी, उसके बाद, इसके अंदर 28 parts होते हैं, इस पे भी question आता है, कि IS code 1200 में कितने parts होते हैं, ठीक है, तो ये याद रखना, इसके बाद आता है, IS code 875, 1987, ये होता है, practice of design, of live load, dead load, wind load, and snow load, ये जो है, IS code 875, ये आजाता है, design of live load, dead load, wind load, and snow load, ये type of load है, ठीक है, ये जो है, type of load है, और इसके भी अंदर parts है, ठीक है, तो उसको देखेंगे अभी, इसके जो भी parts है, वो total 5 parts आते हैं, ठीक है, और इसका जो भी load, मतलब कि इसके, इस Indian standard के अंदर, जितने भी load आते हैं, वो इतने load तो हैं, बट इसके इलावा, earthquake zone के अंदर, जो भी load आएंगे, मतलब कि earthquake से होने वाला, जो भी, नुकसान होगा, उसको नहीं लेंगे हम, उसको consider नहीं करेंगे, earthquake के अलावा, जितने भी loads होते हैं, उसको consider करना है, जो की सामने है, live load, dead load, wind load, snow load, ठीक है, फर्स्ट आ जाता है, Indian standard part 1, जो की 1987 में लिया गया था, और ये, sorry, 1987 part है ये, ठीक है, 1987, ये part 1 का है, ये code का हिस्सा है, इसके अंदर आ जाता है, dead load, फिर Indian standard part 2 के अंदर जो आता है, 1987, live load, ठीक है, याद रखना है इसको, की part 1 में आता था, dead load, part 2 में, live load, याद करने के लिए, मैं आभी बता देती हूं आपको, उसके बाद फिर, part 3 में, Indian standard 1987, part 3 में, wind load, part 4 में आ जाता है, snow load, important जो है, यहाँ से first and second है, ठीक है, third भी है, याद करने के लिए, ABCD में सबसे पहले, D आता है न, तो part 1 में, D आ जाता है, उसके बाद, L आता है, तो live load आप लोग, part 2 में रखोगे, उसके बाद, फिर W आता है, तो wind load, third में, fourth और fifth से, maybe नहीं आता है, बट लेकिन, याद रख लो, कि जो S से, था part 4 में, 1987, snow load था, और यह, जो part 5 में जो था, वो, specified load, मतलब, combination of load होगा, part 5 में, तो वो तो याद रहेगा, कि जो सबसे last में, last में, जो part था, उसमें, combination of all loads है, तो मैंने आपको क्या बोला, यहाँ याद रखने के लिए, कि इस coat के अंदर, जो भी है, earthquake, earthquake zone में, जो भी आने वाले है, criteria, उसको हम consider नहीं करते हैं, other loads को consider करते हैं, उसके इलावा, 1993, 2002, इसके अंदर जो भी आते हैं, वो earthquake resisting design होते हैं, ठीक है, मतलब इसके designing जो होगी, IS code 1893 के आधार पे होगी, ठीक है, क्योंकि जो designing होती है, इसके अंदर, वो सारी, वो सारे units होंगे, जो की बाकियों के अंदर नहीं हैं, तो ये बहुत खास हो जाता है न, earthquake resisting design जो है, ये काफी खास हो जाता है, ये हर जगा नहीं होगा, ये mainly वुस जोन पे होता है, जहां पे earthquake आने की chances बहुत ज़ादा होते हैं, जैसे की डेली, डेली में बहुत ज़ादा chances होते हैं, earthquake आने के, इसलिए वहाँ पे जो भी structure डिजाइन किये जाएंगे, वो इसके आधार पे होते हैं, IS code 1893, 2002, तो इसे याद रखना important है ये, फिर आजाता है Indian standard 3370, 1965, यहाँ पे आजाता है concrete structure for the storage of liquid, तो ये याद रखना, कि concrete को store करते हैं, liquid में, तो यहाँ पे मैंने आपको क्या क्या बताया, यह सारे loads हैं, sorry, यह सारे Indian standard codes हैं, आपको याद रखने हैं, और यह बहुत ही जादा important है, examination point of view से, और knowledge point of view से भी, जो लोग civil engineering के हैं, उनके लिए बहुत जादा important है ये, हिस्सा, तो याद रखना इसको, या लिख लो कहीं पे, इसके इलावा, जो भी, surveying का portion था, अभी complete हुआ नहीं है, तो जब वो complete हो जाएगा, तो मैं उसका, वीडियो तयार कर दूँगी, क्यूंकि मुझे उसके content को पहले collect करना है, आप लोग को पता ही होगा, कि अगर दूसरे ब्रांच के paper को उठाने जाना होता है, तो उसमें काफी कुछ, पहले मैं खुद समझूगी, तभी आपको समझाऊँगी, है ना, तो अभी उसमें थोड़ा टाइम लगेगा, आप लोग question revision करो, questions बनाओ, जितना हो सके, ठीक है, ओके चलो, बाई,